नमस्कार आदाव इस वक्त आप देख रहे हैं मेरे साथ CIV इंडिया नियूस तो चलिए शुरू करते हैं खबरों खांसे सिला कन्नाव जिले में किसानों को खात की समस्या धान की खरीद अभी तक सुरू नहीं हुई इन सब समस्याओं को लेकर कलेक्टरेट परिसर में सैक्डों की संख्या में सपा कारिकरताओं ने जम कर परदर्शन किया परदर्शन के दोरान सपा कारिकरता सरकार विरोधी नारे लगाते रहे प्रतर्शन के दोरान सपा के सांसद प्रतिनेदी नवाप सिंग ने डियम रवेंद्र कुमार को राजपाल के नाम संबोधित ग्यापन सौपा ग्यापन में सपा नेताओं ने कहा कि डियेपी एनपी के खाद के मुल्यों भी बितहाशा ब्रिदी की गई है जिससे गरेब किसानों के सामने बड़ी समस्या उत्पन हो गई है सहकारी समितियों पर किसानों को समय से खाद नहीं मिल पा रही है कुछ खास लोगों को या फिर ब्लैक में खाद मिल रही है जिससे किसान समय से बवाई नहीं कर पा रहा है मक्का का समर्थन मूले किसानों को नहीं मिल रहा है मक्का का समर्थन मूले 1741 रुपे है लेकिन किसान 12-13 रुपे किलो बेचने पर मजबूर है कनोज में कहीं सरकारी खरीद नहीं हो रही है इसके चलते किसान दरदर भटक रहे हैं सरकारी धान खरीद के इंद पर धान की खरीद भी अभी तक शुरू नहीं हो पाई है जिसके चलते सस्ते दामों में किसान विचाउलियों को धान बेचने पर मजबूर है और साथ ही आवारा चानवा लगातार किसानों की फस्लों को नुक्सान पहुचा रहे हैं किसान इससे भी परिशान है सपा के सांसत प्रतिनी थी नवाब सिंग्यादों ने कहा कि अगर सरकार किसानों की समस्याओं को दूर नहीं करती चार सो गोरी टीएपी अन्पीके पे बढ़ा दिये गए किसान की बैसे हालत खराब थी खाद की महंगाई से और इस्तिती खराब हो गई है और खाद मिल नहीं रही है सरकारी संतियों पर बिलेक हो रही है कुछ लोगों को खाद मिल रही है जो सत्ताधारी लोग है आम किसान परेशान है दूसरी बात मक्का की अभी तक कहीं पे खरीद सरकारी नहीं हो रही है मक्का का रेट जगे जगे पोस्टल बड़े बड़े लगा दिये कि मक्का का मूले 17 से 41 रुपिया किसानों से पूछो जाके कि उसे 12-13 रुपए में बेचनी पड़ रही है यही इस्तिती धानकी है धानकी भी खरीद कहीं नहीं हो पा रही का पहले का 24 तारीक से होगी अब कहरे आज से होगी लेकिन ना आज और ना कल अबारा पश्मों की इस्तिती यह है कि किसान किस तरीके से फसल को तयार करता है करज लेकर खाट डाल कर और वो पशू जो सारी फसल खाके चोपट किये दे रहे हैं तमाम किसानों की समस्याएं हैं खाद बीज बिजली नहीं आ रही है इन समस्याओं को लेकर हम लोग आज ग्यापन दे रहे हैं आज तो सांकेतिक धरना परदर्शन है लेकिन अगर इन समस्याओं का समाधान ना हुआ समाजबादी पार्टी सड़क पर उतार कर किसानों की लड़ाई जड़ेगी